मैं भानुप्रिया GLC IAS के इस ऑनलाइन मंच में आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन करती हूँ। और ये महाअभ्यास सीरीज जो चल रही है, इसमें आज हम लोग यूनिट सिक्स यानी MPPSC प्रीलिम्स के यूनिट सिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। साथ ही ये है रामबाण बैच, इसमें मिलने वाला है पूरा MPPSC प्रीलिम्स का फुल कोर्स, जिसमें आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर, उसके नोट्स जो पीडीएफ फॉर्म में होंगे, और साथ ही mppsc की टेस्ट सीरीज भी आपको इसमें पूरी मिल जाएगी। और ये है टेस्ट सीरीज। तो टेस्ट सीरीज का महत्व आप सभी बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, तो मुझे इसके बारे में बहुत ज़्यादा बताने की आवश्यकता आपको नहीं है। लेकिन इसमें जो है, इस टेस्ट सीरीज में आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिल जाएंगे, यूनिट वाइज टेस्ट मिल जाएंगे, फुल लेंथ टेस्ट मिल जाएंगे, और साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर पेपर्स है वो भी इसमें आपको मिल जाएंगे। तो आप ये टेस्ट सीरीज देख सकते हैं एप्लीकेशन पर जाके। अब बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। निम्न में से किस एक चीज का संबंध भारत शासन अधिनियम 1935 से नहीं है? इनमें से किस एक का संबंध भारत शासन अधिनियम 1935 से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए, प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति, संघीय न्यायालय की स्थापना, भारत परिषद का अंत या लोक सेवा आयोग की स्थापना। इनमें से किस एक वाक्य का संबंध 1935 के भारत शासन अधिनियम से संबंधित नहीं है? तो देखिए भाई, सही उत्तर जो है यहाँ पर वो है डी ऑप्शन, लोक सेवा आयोग की स्थापना का संबंध 1935 के अधिनियम से नहीं है। 1935 के अधिनियम के तहत प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त किया गया और केंद्र में द्वैध शासन लगाया गया। ठीक है, संघीय न्यायालय की स्थापना इसी अधिनियम के तहत की गई थी 1937 में। भारत परिषद का अंत भी 1935 के अधिनियम में किया गया, जबकि लोक सेवा आयोग की स्थापना हुई थी 1926 में ली आयोग की सिफारिश पर, और 1919 के अधिनियम के तहत 1926 में लोक सेवा आयोग की स्थापना हुई थी। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा डी। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई? 1 जनवरी 1935, 1 अप्रैल 1935, 1 जनवरी 1949 और 1 अप्रैल 1934। आरबीआई की स्थापना किस वर्ष हुई? फैक्चुअल है, याद है तो डायरेक्ट आंसर लगा सकते हैं।
तो देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक अपने भारत का सर्वोच्च बैंक है, अपेक्स बैंक ऑफ इंडिया, और इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। इसकी स्थापना भी 1935 के अधिनियम के तहत ही हुई। आ, मतलब ऐसे तो एक्ट जो है इसके लिए 1934 का आरबीआई एक्ट आया था। और कब हुई स्थापना? 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई और 1 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास यानी 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ, नेशनलाइजेशन हुआ, ठीक है। और आरबीआई की स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई थी? तो देखो, Hilton Hilton Young commission, Hilton Young commission की सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना हुई। और इसके पहले गवर्नर कौन थे? आरबीआई के पहले गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ, है ना, ऑसबॉर्न स्मिथ। और पहले भारतीय गवर्नर थे इसके सीडी देशमुख। और अब आप मुझे कमेंट में करें ये बताएंगे कि अभी वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन हैं? वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है, कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? आप सभी जानते हैं प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? 7 सदस्य थे अध्यक्ष सहित। तो इनमें से कौन सा एक व्यक्ति इसका सदस्य नहीं था? अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, बेनेगल रमाराव, माधवराव या सैयद मोहम्मद सादुल्ला। कौन इसमें से प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? तो देखते हैं इसमें जो सही उत्तर है वो है यहाँ पर ऑप्शन बी, बेनेगल रमाराव। ये इसके सदस्य नहीं थे, जबकि अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, माधवराव और सैयद मोहम्मद सादुल्ला ये तीनों प्रारूप समिति के सदस्य थे। और जो बेनेगल रमाराव है इन्हें हम जानते हैं संवैधानिक सलाहकार के नाम से। संवैधानिक सलाहकार के नाम से किसे जाना जाता है? बेनेगल रमाराव को। इन्हें ही कहते हैं शॉर्ट में बी एन राव, बेनेगल रमाराव। और स्थापना कब हुई थी प्रारूप समिति की? तारीख सहित बताइए, स्थापना कब हुई थी? 29 अगस्त 1947 को, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत शासन अधिनियम 1935 में कितने अनुच्छेद व अनुसूचियां थी? 320 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां, 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां, 320 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां या 321 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां।
भारत शासन अधिनियम 1935 में कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो देखिए यहाँ पर जो सही उत्तर है, सही उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन बी, 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां। कितनी? 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थी 1935 के अधिनियम में। और संविधान का सबसे मुख्य स्रोत भी कौन सा है? 1935 का अधिनियम। अधिकतर चीजें संविधान में हमने 1935 के अधिनियम से ऐसी के ऐसी ले ली थी। ठीक है, आगे प्रश्न देखिए, प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया पुस्तक किसने लिखी? बहुत फेमस बुक है ये और बहुत व्यक्ति भी बहुत फेमस है। प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया पुस्तक किसने लिखी? दादा भाई नौरोजी, नेहरू जी, एम विश्वेश्वरैया या जयप्रकाश नारायण? तो देख लेते हैं, सही उत्तर जो है वो है यहाँ पर एम विश्वेश्वरैया। बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट भी रहे थे ये, इंजीनियर भी थे। तो जो एम विश्वेश्वरैया हैं, इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी? प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। और जो जयप्रकाश नारायण थे, जयप्रकाश नारायण जो थे, इनकी तो जानते ही होंगे आप, संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति बहुत ही प्रसिद्ध है इनकी, 1974 में करी थी इन्होंने संपूर्ण क्रांति, छात्र आंदोलन के साथ शुरू हुई थी ये। और नेहरू जी की पुस्तक कौन सी है? द ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया, ये इनकी बुक है। उसके बाद दादा भाई नौरोजी, इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया? Drain of wealth, drain of wealth, drain of wealth सिद्धांत दिया दादा भाई नौरोजी ने, मतलब धन निर्गमन का सिद्धांत। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। किस क्षेत्र में लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अधिक शक्ति प्रदान, अधिक शक्ति प्राप्त नहीं है? ऐसा क्षेत्र बताना है चारों में से जिस क्षेत्र में लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अधिक शक्ति प्राप्त नहीं है। धन विधेयक के संबंध में, वित्त विधेयक के संबंध में, मंत्रिपरिषद के उत्तरदायित्व के संबंध में या अखिल भारतीय सेवा की स्थापना में। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, एक बार आराम से सोचिए और आंसर दीजिए।
किस क्षेत्र में लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अधिक शक्ति प्राप्त नहीं है? तो यहाँ पर सही उत्तर है, सही उत्तर है ऑप्शन डी, अखिल भारतीय सेवा की स्थापना में। अच्छा, अब ये बताइए कि अखिल भारतीय सेवा की स्थापना किस अनुच्छेद के तहत की जाती है, है ना? तो अनुच्छेद 312, अनुच्छेद 312 के तहत अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना की जाती है और इसमें जो अधिक शक्तियां हैं वो राज्यसभा को प्राप्त है। ठीक है, अखिल भारतीय सेवा में अधिक शक्तियां राज्यसभा को प्राप्त है, जबकि ऊपर वाले तीनों चीजें देखें तो इसमें जो शक्तियां हैं वो लोकसभा के पास अधिक है, है ना। वित्त विधेयक भी दो तरह के होते हैं, टाइप वन, टाइप टू। तो टाइप वन में जो है दोनों को बराबर शक्तियां मिलती है, लेकिन टाइप टू में लोकसभा की शक्तियां अधिक होती है। तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर डी। उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय कर लो या उच्च न्यायालय भी ठीक है, इनकी संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास, संसद के पास, भारत के मुख्य न्यायाधीश के पास या राज्यसभा के पास? कौन जो है जजेस की संख्या बढ़ा सकता है? राष्ट्रपति, संसद, भारत के मुख्य न्यायाधीश या राज्यसभा? तो देखिए जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर बी, है ना। जो सुप्रीम कोर्ट है, आ, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, इसमें जो जजों की संख्या बढ़ाने का अधिकार है वो संसद के पास है, चाहे उनकी सैलरी हो या उनके टेन्योर हो, ये सारी चीज़ें बढ़ाने या घटाने का अधिकार जो है वो संसद के पास है। जबकि इसमें नियुक्ति जो करते हैं, जजेस की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति, बाकी सीटें बढ़ाने का अधिकार, ये अधिकार जो है संसद के पास है। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण वर्णित है? किस अनुच्छेद में कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण वर्णित है? आर्टिकल 39, आर्टिकल 42, आर्टिकल 44 और आर्टिकल 50। आर्टिकल 39, 42, 44 या 50। तो देखते हैं इसमें, इसमें जो करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है यहाँ पर डी, 50। 50 50 शक्तियां बांट दी दोनों में, यानी कि कार्यपालिका और न्यायपालिका की शक्तियों का पृथक्करण किस अनुच्छेद में दिया हुआ है? अनुच्छेद 50 में दिया हुआ है। और आर्टिकल 39 में क्या है? इसमें बहुत सारी चीजें वर्णित है, जैसे कि निःशुल्क विधिक सहायता, निःशुल्क विधिक सहायता और और क्या है इसमें? समान कार्य समान वेतन, समान कार्य समान वेतन, ये है आर्टिकल 39। इनके अलावा भी और भी चीजें हैं। 42 में क्या है? कार्य, कार्य के लिए उचित मा-, मानवोचित दशाएं, जैसे कि कार्य हेतु मानवोचित दशाएं, मतलब अगर कहीं आप काम करने जा रहे हो तो आपको एक अच्छी वर्क प्लेस उपलब्ध कराई जाए, वेंटिलेशन हो, फैन हो, अच्छी चीज़ें, तो जहाँ पर भी आप कार्य कर रहे हो वहाँ की दशाएं मानवोचित दशाएं हो। और इसमें प्रसूति सहायता का भी वर्णन है आर्टिकल 42 में, मैटरनिटी बेनिफिट या प्रसूति सहायता का भी इसमें वर्णन है। और आर्टिकल 44 में क्या है? सिविल कोड बिल, है ना, समान नागरिक संहिता, uniform civil code, sorry uniform civil code यानी कि समान नागरिक संहिता, इसका वर्णन है आर्टिकल 44 में। आगे देखिए अगला प्रश्न, किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली व पुदुचेरी की विधानसभा को राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेने की अनुमति मिली? चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978, इकसठवां संविधान संशोधन 1988, 69 संविधान संशोधन 1992 या 70 अमेंडमेंट 1992। इन चारों में से किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति के निर्वाचन में दिल्ली और पौंडीचेरी को भी राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेने की अनुमति मिली? तो देखिए जो सही उत्तर है, सही उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन डी, सत्तरवां संविधान संशोधन 1992। इसके द्वारा दिल्ली और पुदुचेरी को राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेने की अनुमति मिली। और 44 अमेंडमेंट 1978 के द्वारा क्या हुआ? इसके द्वारा संपत्ति के अधिकार को, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर और कानूनी अधिकार बना दिया और मौलिक अधिकार से हटाकर अनुच्छेद 300 क में इसे डाल दिया गया। 61 अमेंडमेंट 1988, कहीं पर 1989 भी मिलता है। तो इसके द्वारा क्या हुआ 61 अमेंडमेंट के द्वारा जो वोट देने की न्यूनतम आयु है जो अभी 18 वर्ष है, पहले 21 वर्ष थी, तो इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा वोट देने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। फिर 69 अमेंडमेंट 1992 में क्या वर्णित है? तो इसमें दिया गया है कि इसमें दिल्ली को राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया, दिल्ली को एनसीआर घोषित किया 69 अमेंडमेंट के द्वारा।
अगला प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सा एक वाक्य मौलिक कर्तव्यों से संबंधित नहीं है? मौलिक कर्तव्यों से, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि निम्न में से कौन सा वाक्य मौलिक कर्तव्यों के संबंध में सही नहीं है? सही नहीं है। ऑप्शन स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़े गए मौलिक कर्तव्य, अनुच्छेद इक्यावन में इक्यावन क में वर्णित है मौलिक कर्तव्य, 42 अमेंडमेंट द्वारा इन्हें जोड़ा गया और मूल संविधान में 11 मौलिक कर्तव्य थे। इन चारों में से कौन सा वाक्य गलत है ये बताना है आपको। मौलिक कर्तव्य के संबंध में इन चारों में से कौन सा वाक्य गलत है? तो देखिए यहाँ पर जो गलत वाक्य है वो है डी, यानी कि हमारा सही आंसर हो जाएगा डी। कैसे? क्योंकि देखो मूल संविधान में सिर्फ 10 मौलिक अधिकार का वर्णन था। कितने? मूल अधिकार में सिर्फ 10 मौलिक अधिकार थे और जो 11वां मौलिक अधिकार है वो 86 अमेंडमेंट 2002 के द्वारा जोड़ा गया। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। बाकी ये तीनों पॉइंट सही है। जो मौलिक कर्तव्य है, मौलिक कर्तव्य को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश से जोड़ा गया था और अनुच्छेद इक्यावन क में इनको रखा गया और भाग, भाग चार क में इनको रखा गया और 42 अमेंडमेंट 1976 के द्वारा ये संविधान में जुड़े थे और ये जो मौलिक कर्तव्य है हमने यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ से ग्रहण किए हैं। अगला प्रश्न देखो, ये रामबाण बैच है और इस रामबाण बैच में आप लोगों को प्रीलिम्स का, MPPSC प्रीलिम्स को लेकर पूरा जो है सिलेबस यहाँ कवर करवाया गया है। इसमें आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स हैं मिल जाएंगे, साथ ही नोट्स पीडीएफ में मिल जाएंगे और जो MPPSC प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है वो भी इसमें एड ऑन कर दी गई है। तो जिन लोगों को ऐसा लगता है कि वो ज़्यादा उन्हें नॉलेज नहीं है पीएससी को लेकर कि कितना पढ़े क्या पढ़े, या जो लोग घबरा रहे हैं कि कंटेंट बहुत ज़्यादा है हमारे पास लेकिन समय बहुत कम है कैसे इसे पढ़े, तो ऐसे लोग इस कोर्स की तरफ, अ, जो है अपना रुझान डाल सकते हैं, इसकी ओर मुड़ सकते हैं। तो आप इसको एक बार देख लीजिएगा, इसके डेमो पीडीएफ्स देख लीजिएगा, आपको जो अच्छा लगे आप बिल्कुल इस कोर्स की तरफ प्रीफर कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत कब हुई? 1988, 1998, 1992 या 2000? किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत कब हुई थी? 1988, 1998, 1992 या 2000?
तो सही उत्तर जो है वो है यहाँ पर, सही उत्तर है बी 1998। 1998 में किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत हुई थी। और अब आप लोग मुझे कमेंट में ये बताएंगे कि सोइल हेल्थ कार्ड की शुरुआत कब हुई। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं, लोकसभा अध्यक्ष, उपराष्ट्रपति या राज्यसभा के उपसभापति? संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करते हैं? राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, उपराष्ट्रपति या राज्यसभा के उपसभापति? सो, जो करेक्ट आंसर है यहाँ पर वो है ऑप्शन बी, लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं, जबकि संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का काम कौन करते हैं? राष्ट्रपति। इन्हें बुलाते राष्ट्रपति हैं, लेकिन इनकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। और अनुच्छेद 108, अनुच्छेद 108 में संयुक्त अधिवेशन का वर्णन है। आगे देखते हैं प्रश्न, निम्न में से किसी एक राज्य की राज्यसभा सीट मध्य प्रदेश के राज्यसभा सीटों के बराबर नहीं है। मतलब अपने एमपी में राज्यसभा सीटें कितनी है? 11 सीट है राज्यसभा की एमपी में। तो इनमें से ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें जो लोकसभा राज्यसभा सीट है वो मध्य प्रदेश के बराबर नहीं है? गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश या ए व सी दोनों? कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी राज्यसभा सीटें मध्य प्रदेश की राज्यसभा सीटों के बराबर नहीं है? तो देखो यहाँ पर जो सही उत्तर है, सही उत्तर है ऑप्शन बी राजस्थान, क्योंकि राजस्थान में राज्यसभा सीटें कितनी हैं? 10, और गुजरात में राज्यसभा सीटें हैं 11, आंध्र प्रदेश में राज्यसभा सीटें हैं 11 और एमपी में राज्यसभा सीटें हैं 11। तो सिर्फ राजस्थान ऐसा है इस इन चार ऑप्शन में जिसकी राज्यसभा सीटें एमपी की राज्यसभा सीटों के बराबर नहीं है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी। अगला प्रश्न देखिए, दीपक मोहंती समिति का संबंध किस क्षेत्र से है? दीपक मोहंती समिति का संबंध किस क्षेत्र से है? बैंकिंग, वित्तीय समावेशन, मौद्रिक नीति या ग्राहक सेवा सुधार? बैंकिंग, वित्तीय समावेशन, मौद्रिक नीति या ग्राहक सेवा सुधार?
तो देखो जो सही उत्तर है यहाँ पर, सही उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन बी, वित्तीय समावेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन, है ना। वित्तीय समावेशन का संबंध है दीपक मोहंती समिति से। और बैंकिंग से संबंधित समिति है नरसिम्हन समिति, नरसिम्हन समिति। मौद्रिक नीति से संबंधित समिति है सुब्बा राव समिति, है ना। और ग्राहक सेवा सुधार से संबंधित है गोईपोरिया समिति, गोईपोरिया समिति ग्राहक सेवा सुधार। वित्तीय समावेशन के लिए दीपक मोहंती समिति। आगे देखो प्रश्न, स्टैंड अप योजना, स्टैंड अप योजना की शुरुआत कब हुई थी? 2016, 2014, 2018 या 2020? स्टैंड अप योजना की शुरुआत कब हुई थी? 2016, 2014, 2018 या 2020? तो जो सही उत्तर है, सही उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन ए, 2016 में स्टैंड अप योजना की शुरुआत हुई। 2014 में सभी जानते हैं स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान चलाया गया था। और 2018 में आप सभी जानते हैं आयुष्मान भारत योजना, जो पूरे भारत की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना है, आयुष्मान भारत योजना चलाई गई थी। तारीख थी इसकी 23 सितंबर 2018। और 2020 में चला था आत्मनिर्भर भारत अभियान, आत्मनिर्भर भारत अभियान चला था 2020 में। तो सही उत्तर जो है वो है 2016 स्टैंड अप योजना। अगला प्रश्न देखो, सेबी का फुल फॉर्म क्या है? सेबी का पूर्ण रूप क्या है? सिक्योरिटी और exchange bureau of India, state exchange board of India, state exchange bureau of India या security and exchange board of India. SEBI का पूर्ण रूप क्या है? Security and exchange bureau of India, state exchange board of India, state exchange bureau of India, security and exchange board of India.
तो सही उत्तर जो है वो है यहाँ पर D, security and exchange board of India. ये सेबी का पूर्ण रूप है। सेबी की स्थापना कब हुई थी? 1988 में सेबी की स्थापना हुई थी और 1992 में इसे 1992 में इसे सांविधिक दर्जा दिया गया, मतलब इसे स्टेचुटरी बॉडी बनाया गया। अगला प्रश्न देखिए, सुप्रीम कोर्ट द्वारा घोषित विधि का सभी न्यायालय में लागू होना किस अनुच्छेद में वर्णित है? यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया तो उसको सभी न्यायालय लागू करेंगे, भारत के सभी क्षेत्र में वो डिसीजन लागू होगा। ये बात कौन से अनुच्छेद में की गई है? आर्टिकल 124, आर्टिकल 129, आर्टिकल 137 या आर्टिकल 141? तो जो सही उत्तर है, आप एलिमिनेशन मेथड का भी यहाँ प्रयोग कर सकते हैं। करेक्ट आंसर है यहाँ पर डी 141, है ना। आर्टिकल 141 में लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो भी डिसीजन दिया है या जो भी विधि बताई, घोषित करी है, वो पूरे संपूर्ण भारत क्षेत्र में लागू होगी। आर्टिकल 124 में दिया है सुप्रीम कोर्ट का गठन, है ना। और 129 में दिया है सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय होगा। सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय होगा, ये दिया है आर्टिकल 129 में। और 137 में दिया है न्यायिक पुनर् न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक पुनरावलोकन जुडिशियल रिव्यू दिया है आर्टिकल 137 में। और जुडिशियल रिव्यू की अवधारणा हमने कहाँ से ली? अमेरिका से ली है। आगे देखिए प्रश्न, राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी भी बिल पर अपनी स्वीकृति रोक सकते हैं, किस अनुच्छेद के तहत? राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी भी बल पर, बिल पर, किसी भी बिल पर अपनी स्वीकृति रोक सकते हैं, किस अनुच्छेद के तहत? 105, 111, 108 या 110? तो जो करेक्ट आंसर है यहाँ पर वो है ऑप्शन बी 111। 111 में दिया हुआ है जो वीटो पावर से राष्ट्रपति की वो किसमें है? 111 में वर्णित है। फिर देखिए 105 में क्या है? 105 में दिया है संसद के विशेषाधिकार, विशेषाधिकार संसद के। 108 में दिया है संयुक्त अधिवेशन, और 110 में दिया है धन विधेयक, मनी बिल के बारे में, धन विधेयक। अब आगे देखते हैं प्रश्न। केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई? केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई? 1919 के भारत शासन अधिनियम, 1935 का भारत शासन अधिनियम, भारत परिषद अधिनियम 1909 या फिर भारत परिषद अधिनियम 1892। केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई थी? तो देखो जो करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, भारत शासन अधिनियम। इसके तहत केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना की गई थी। और जो द्विसदनात्मक विधायिका बनी थी उसमें दो पार्ट कौन-कौन से थे? दो पार्ट में थे, एक राज्य परिषद, एक थी राज्य परिषद और दूसरी पा-, दूसरा पार्ट था केंद्रीय विधानसभा, केंद्रीय विधानसभा। ठीक है, द्विसदनात्मक विधायिका में दो सदन कौन-कौन से थे? राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा। जो राज्य परिषद है उसमें टोटल 60 सदस्य थे और जो केंद्रीय विधानसभा है इसमें टोटल 144 सदस्य थे। और जो राज्य परिषद है उसका राज्य परिषद का कार्यकाल था 5 वर्ष, जबकि केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल था 3 वर्ष, है ना। केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल था 3 वर्ष। ये ध्यान रहेगा। दो सदन बने, एक राज्य परिषद बनी, एक केंद्रीय विधानसभा बनी। राज्य परिषद में 60 सदस्य थे और केंद्रीय विधानसभा में 144 सदस्य थे। राज्य परिषद का कार्यकाल 5 वर्ष था, जबकि केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल 3 वर्ष था। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं सदस्य थी? संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी? 15, 25, 10 या 18? कुल कितनी महिला सदस्य थी संविधान सभा में? तो देखिए, देखो शुरू से ही महिलाओं को प्रतिनिधित्व तो मिला है। देखो संविधान सभा में भी थी, कितनी महिलाएं थी? 15। करेक्ट आंसर है यहाँ 15। 15 महिला सदस्य जो थी वो थी संविधान सभा में।
ठीक है, अब ये देखिए MPPSC prelims test series. तो ये टेस्ट सीरीज जो है, इस टेस्ट सीरीज में आपको टॉपिक टू टॉपिक टेस्ट मिल जाएंगे। जैसे कि अगर टॉपिक दिया है कि न्यायालय या राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आ गए। ऐसे टॉपिक टू टॉपिक टेस्ट हैं। यूनिट वाइज टेस्ट भी है कि यूनिट वन का पेपर, यूनिट टू का पेपर, यूनिट थ्री का, और फुल लेंथ टेस्ट जैसा कि आप एग्जाम हॉल में देते हैं वैसा फुल लेंथ टेस्ट भी मिल जाएंगे इसमें, और प्रीवियस ईयर पेपर्स भी इसमें आपको मिल जाएंगे। और तो आप लोग टेस्ट सीरीज के लिए बिल्कुल यहाँ पर विजिट कर सकते हैं GLC IAS application पर। और जो है आज की प्रश्नोत्तरी यहीं समाप्त होती है। GLC के साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।